नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। बिहार के जिस गया शहर में फाल्गु नदी में पिंडदान करने से पितरों को मोक्ष मिलता है, उस गया में गर्मी ने हाहाकार मचा रखा है और उसकी वजह से पूरे गया में जो है धारा 144 लागू कर दी गई है। यानी कि यदि गर्मी में आप घर से निकले और पांच आदमी इकट्ठा हुए तो आपको जेल हो सकती है। आखिरकार इसकी नौबत क्यों आई, क्यों इतनी सबसे ज़्यादा बिहार से लोगों गर्मी से लोगों के मरने की खबरें आ रही है और अभी तक एक सौ चौरासी लोगों के मरने की खबर है और पिछले 48 घंटे में सबसे ज़्यादा 113 लोगों की मरने की बात कही जा रही है। वहाँ के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सभी ऐसे मरने वाले के परिवार को चार चार लाख रुपए देने को कहा है। स्कूल की छुट्टियाँ बढ़ा दी गई है और पूरे बिहार में, ख़ास तौर से साउथ बिहार, सबसे ज़्यादा जो डेथ हुई है वो औरंगाबाद में हुई है, फिर जो है गया में और उसके बाद जो है नवादा में। औरंगाबाद में 36 लोग अब तक मर चुके हैं, जबकि गया में 28। इसी तरह से पटना में 9, रोहतास नगर में 9, बक्सर में 6, नवादा में जो बताया जा रहा है वो अनौपचारिक रूप से 10 से ऊपर बताया जा रहा है, लेकिन औपचारिक तौर पे वहाँ पे 5 बताया, संख्या बताई जा रही है मरने वालों की। तो स्थिति ये है कि आप कह सकते हैं कि उत्तर भारत से लेकर के दक्षिण, यानी कि तमिलनाडु में तो पानी के लिए मार हो रही है, वहाँ पे झगड़े हो रहे हैं बहुत ज़्यादा, वहाँ से झगड़े होने की खबरें आ रही है पानी को लेकर के। लेकिन इधर जो है सबसे ज़्यादा उत्तर भारत में यदि कोई प्रभावित राज्य दिख रहा है तो वो बिहार ही है। और अंततः वहाँ के गया के जिला प्रशासन को ये कदम उठाना पड़ा कि धारा 144 लगा दी। धारा 144 के बारे में हम आपको बताएं कि सामान्य तौर पर CRPC की धारा 144 वहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए लगाई जाती है कि पाँच या पाँच से अधिक लोग एक साथ इकट्ठे ना हों। लेकिन गर्मी की वजह से यदि धारा 144 लगाई गई है तो ये बड़ी बात है, क्योंकि स्वाभाविक बात है कि गर्मी की वजह से वहाँ पे पानी की भी किल्लत होगी और भी बहुत सारी समस्याएं बड़ी होगी। जिला प्रशासन को कहीं लगा होगा कि लॉ एंड ऑर्डर बिगड़ने की समस्या आ सकती है, इस वजह से एक निश्चित पीरियड में 12 से 4 बजे के बीच में धारा 144 लगाई गई है। तो ये बड़ी बात है। आ, आ, जिस तरह से आ, पर्यावरण का में चेंजेज हो रहे हैं और गर्मी जो है लगातार बढ़ रही है, उसको उसके मद्देनज़र बड़ी बात है। एक और बात है जो साइंटिफिक है कि चूँकि कर्क रेखा वहाँ से गुजरती है तो कर्क रेखा जहाँ से भी जिन जगहों से होकर के गुजरती है वहाँ पे सूर्य की किरणें एकदम सीधी पड़ती है, इसलिए टेम्परेचर कम होने के बावजूद भी जो है गर्मी एकदम तीखी होती है और उसका असर ज़्यादा होता है। शायद यही एक ये एक बड़ी वजह रही होगी जिसकी वजह से ये एहतियाती कदम उठाया गया है। इस खबर पे हम नज़र बनाए हुए हैं, जो भी इसमें और अपडेट होगा हम आपको अपडेट कराएंगे। आप देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल InKhabar।
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।